Hey guys, welcome to channel exam guruji उमीद करता हूँ कि आप सभी अच्छ होंगे और आप जिस किसी भी exam की preparation कर रहे है वो भी अच्छी चल लएगी तो guys हम discuss कर रहे थे अपनी वीडियो में ancient history को यानि के प्राचीन इतिहास को जिसमें हम discuss करेंगे 500 questions जो की MCQ में है और उसको with detail में discuss कर रहे है तो मेरी सभी से request है जिन्होंने हमारा पहला part नहीं देखा है और वो इस part को देख रहे हैं तो please पहला part भी देखें आपको उपर आई का sign देखेगा वीडियो में जब start होगी वहाँ से access कर सकते हैं फिर आप description में जो नीचे link दिये गए है वहाँ से भी playlist का link दे दिये जाएगा वहाँ से access कर सकते हैं second अगर आपने channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe ज़रूर कर लिए न और subscribe करने के बाद आपको यहाँ पर एक bell का icon देखेगा उस पर press करना बिल्कुल भी ना भूने ताकि हमाई तरफ से जो आगे वीडियो अप्लोड हो उसका notification आपको मिलता रहे और आप वीडियो को easily access करते रहे हैं चलिए फिर देर ना करते वे शुरू करते हैं आज की वीडियो तो guys जैसा के आपने पिछले part में comment किया था के questions को हिंदी में भी होना चाहिए तो हमने कुछ कोशिश की थी बट वो कोशिश पूछ तरीके से सफ़न नहीं पाई क्योंकि जो हमने translate किया question हमारे पास English में है और translate हमने जब इसको Google से किया तो कहीं न कहीं थोड़ा सा हिंदी में problem आ रही थी जो सही word थे वो नहीं हो सकते जैसे कि हम पहला question देखें अगर 26 नंबर है आज की वीडियो का और हड़पन civilization declined as a result of ठीक है हड़पा सब्विता के परग्राम सुरूप ग्रावट आई जबके यहां होना चाहिए था पतन ठीक हड़पा सब्विता का पतन कब हुआ ग्रावट नहीं था word ठीक है इंग्लिश में decline का मतलब ग्रावट भी होता है और इस sentence के हसाब से देखें त ठीक तो इसके option जो है वो है first है Aryan invasion मतलब Aryan का आकरमण ठीक decline in foreign trade विदेशी बैपार में ग्रावट एकलोजिकल फैक्टर्स पारिसे से कारक not definitely known factors यानिके निश्चित रूप से ग्यात कारक नहीं है ठीक तो इसका जो सही answer है वो है option number D यानिके not definitely known fact तो हुआ क्या है अभी तक जो है मतलब इसका अंत कैसे हुआ यह पता नहीं लग पाया है इसमें कुछ मदवेद बने हुए हैं सबसे बड़ा जो कारण है वो है हड़ापय सबदा की लिपी ठीक है मतलब language जो है वहां की यही इस किसका सबसे बड़ा कारण है इसको क्या है पर नहीं पा रहे हैं लोग समझ नहीं पा रहे हैं सही तरीके से और जहां तक है कि फिर भी इसके पतन के बारे में जो कलपना किया सकती है क्योंकि जहां इतिहास असफल हो जाता है वहां हम कलपना का आश्रह लेते हैं आना स्वभाविक था अता ये तर्क जो है वो सर्वमान ने है ठीक है ये सर्वमान कर लिया गया है तो हम कह सकते हैं कि डी वाल आप्शन जो है यानि कि नोट डेफिनिटली नून फैक्ट ठीक आगे बढ़ेंगे यानि कि सभी हडपा स्थलों पर पाए जाने वाला सबसे आम जानवर कौन सा है ठीक है यहां पर देखो फिगर को इसने क्या करती है आपड़ा करती है ठीक है तो हमें बताना है जो मतलब सबसे जादा पाए जादा था आम जानवर एक तरीकी के से फिएक सिंग बाला गाय बैल बुल या वाल गैशल तो सही आंसर जो होगा वो यूड़ यानिकि एक सिंगेम बैल जो जसको बोलते हैं एक सेंगा बैल सिंदु घाटी सब इता के कुछ मोरों पर एक सिंग वाले पश्व जिसकी रूप ने किसी बैल के जैसी हो सकती है का चित्र है ठीक है एक सिंगा इसका मतलब यहां पर जो सिक्के थे वो उन पर इसका साइन था इस तरह के देजाने वाले महरों को उच्ची सामाजिक शिरेणियों का चिन माना भी जाता है ठीक आगे बढ़ेंगे अब कोशन नमबर 28 दा टर्म आरियन इंडो आरियन और इंडो एरोपियन डिनोट्स आ कॉंसर्ट आरियन इंडो आरियन या इंडो एरोपियन शब्ज जो है वो दर्शाता है किसको लिंग्विस्ट को भाशाई रैसिकल नसलिये रिलिजियस धार्मिक कल्चरल यानिके चार लिए अगे अक्रडिंग टू दा मोस्ट वाइडली एकसेप्टिट व्यू दा आरियन और इंडो एंडों यानिके सबसे ज्यादा जो माना गया है एक तरीके से व्यू वो क्या है कि ओर जो ओर इंडों आरियन वो कहां से आये हैं ठीक है तो वह इंडिया के थे सेंट्र अशिया से इसका ओरिजन माना जाता है किसका आरियंस का ठीक तो आरियंस बहार से आयती यह तो हमें पता ही था लेकिन कहां से आयते उसका कोई सठीक जवाब अभी तक मिला भी नहीं है जैसे कि हम से कोशनम पूझा गया जो वाइडली एकसेप्टेड भी हो जानिकि जो सेंटल एशिया हो गया है फिक फिर मंगोलिया है मंगोलिया यह फिर एक ट्रॉंस है ठीक है यहां से भी बोलता है साइवेरिया साइवेरिया से भी बोल देते हैं कि साइवेरिया से आये हैं लेकिन फिर भी सबसेदा सबूझ जो वो सेंटल एशिया कही है ठीक है अधिकतर मांते हैं कि वो मद एशिया कही थे नेक्स कोशन की तरह बढ़ेंगे विच आप दा फॉलिविंग वेदास वास कंपाइल सबसे चैंडी जो मंत्रों की संहिसा गिया गिचैन है इसका मूल के सम'T इसका है इसका मूल विषय क्या है रिगवेदा का तो हम कह whole सकते हैं पूछ सकता है के वो मंत्रों की संग्या कितनी है जो 10627 जो है मंत्र इसके अंदर है नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे 31 नंबर पे दा वैदिक एंड केटल रेलिंग ठीक है यानि के इसको हम हिंदी में अगर देखें तो इसमें किडशी या पशुपालन ठीक है किडशी पशुपालन यह दो है ठीक है नेक्स्ट कोशन है मारा दन नौर्मल फॉर्म आफ गॉर्मेंट डूरिंग दा वैदिक पीरियड वास जो गॉर्मेंट थी वह कैसी थी वीदिक काल में डेमोक्रेसी थी वहाँ पर रिपब्लिक्स था या फिर ओलिगर्ची थी या फिर मुनार्ची ठीक है चार आप्शन है राज्टंत्र था तो क्या था यहां प्राचीन भारत में राज्टंत्र होने के बाव्यूत पिर्जा पर अत्यचार नहीं था अनेक दार्शनिक का मानना है कि वैदिक साहित से वैदिक साहित में राज्टंत्र में कल्यार कारी राजा का विचार नहीं था और 600 बीसी ठीक है 600 BC से 420 तक राज तंत्र के मामले में ब्रामणों का कहिना था कि राजा कोई सावान पुरुष ना होकर देपता के समान है ठीक है राजा क्या थे सावान पुरुष नहीं है वो देपता के समान है वे उनके सलाकार थे और उनके बिना राजा ने तो शाशन कर सकता था ठीक है राजा उनके बिना शाशन नहीं कर सकता था जो ब्रहामर थे नाही यग और अनुष्ठान इसके लावा राजा समाज और धर्म का रक्षक होता था किसका समाज और धर्म इन दो चीजों का क्या था रख्चकता था ता गड़ राज्यों में ये समझा जाता था कि मुखिया को जनसादारण से चुना जा सकता है ठीक अगला कोश्चन है the two popular assemblies of the Vedic period were यानि कि दो assemblies जो थी वेदिक काल की popular वो कौन-कौन सी थी तो हमारे पास है सभा एंड महासवा, महासवा एंड गनासवा, सभा एंड समीती, योर एंड कुला ठीक तो जो option number C है सभा एंड समीती ये इसका सही answer होगा जो assembly थी वो यही थी popular इसको अगर देखें deep में तोड़ा सा तो वेदिक काल में सभा एक gram संस्ता थी सभा जो थी ये जो है ठीक है सभा ये क्या थी gram संस्ता थी ठीक है इसके अलाब जो समीती थी वो ये केंद्र ये संस्ता थी ये क्या थी central यानिक जैसे कि अभी हम लोक सभा कहते है ठीक है तो लोक सभा क्या होता है केंद्र से होता है और बिदान सभा क्या होती है राज सभा होती है या फिर पंचायद को ग्राम संस्ता कहते हैं और लोग सभा को समझती इस तरी किसम समझ सकते हैं इस चीज़ को ठीक है तो यह थी केंद्रिये केंदरी संस्ता वैदिक सहित में सभा एक ग्राम संसता के रूप में Cultural एक राजनेदिक संस्ता के रूप में उ लेके तहाtesा राजा समिति की बैटोगों में भाग लेता था ठीक है कौन लेता था राजा अगला कोशन है 34 नंबर द इन्डो ग्रीक किंग्डम सेट इन नौर्थ अफगानिस्तान इन दा बिगनिंग ऑफ दा सेकंड सेंच्री वीसी वास तो इसमें जो ऑप्षन दिये गए हैं चार ऑप्षन है स्याथिया जडरासिया बैक्टारिया और अरिया ठीक है तो सही आंसर जो होगा वो है स्याथिया इस समय इसकिती जंजाती के लोग उत्री अफगानिस्तान पर कबजा था ठीक है इनका कबजा था किस पर उत्री अफगानिस्तान पर इन्हें भारत के भारत में शक नाम से जाना जाता है और दूसरे नाम इनका कौन सा है शक जो इंडिया में हम इनने जानते हैं श के नाम से था थेक है इस कितिया तीक है इसकी थीजा स्सक्षिग है इसकी थेया कि अगला है दब बेस्ट स्पेसी मैंज ऑफ मोरीयं इनस आर्ट ओर रिप aiming मञा इस तू पअ पिलर्स चहत्यास और किर्ट्र ठीक है मोर्य काल के जो बहत्री नमोने हैं वह किस्तर र्पएजर्णर्ट होते है वह होते है इस demek से ठेक है यानिके your बिलर से इस ठंब्र या पिलर एक ही बात है ठीक इंसे पिरदर्शित होते हैं आगे बढ़ेंगे 36 नंबर पर which of the following does not represent an important source material for the Morian period इसमें से ऐसा कौन सा मतलब source है जो important नहीं है does not represent important source जो important source को represent नहीं करता है Morian period के Moria period के Moria Kal के ठीक है literary works foreign account or numismatic evidence और epigraphic sources चार option है मारे पास तुसमें सही जो होगा वो है new mismatic evidence ठीक Moria Kal Kaline साक्षों मुक्ता साहितिक सार्च मिलते हैं क्या मिलते हैं साहितिक यानि कि ये वाले साक्ष मिलते हैं उदहार था मेगा इस्थनीज लिखे इंडिका जो मेगस्थनीज ने लिखी थी मेगस्थनीज एक बुक लिखी थी जिसका नाम था इंडिका ठीक है जब की सिक्षों का साक्ष कम प्रभावी माना जाता है क्योंकि सिक्षों का प्रचनान किसी राजा विशेश के नुसान नहीं बलकि श्रेडियों के अंतगर्थ हुआ थ नेक्स्ट वोश्चन की तरफ बढ़ाएंगे अकॉर्डिंग टू स्टार वो दा तमिल किंग्डम टू फर्स सेंड इमिजरीस टू मीट ऑगनी ऑगिस्टीन इन एथेंस टू टू ट्वेंटी वीसी वास तो फलब चोला पांडे चेरा तो इसका सही आंसर होगा पांडे य नेक्स्ट कोर्शन है ठर्टी एट नंबर हूं अमंग दा फॉलविंग वाज़ा फॉंडर ऑफ दनंदा डैनेस्टी ठीक है नंदा वंश का फॉंडर कौन है ठीक महा पदमा नंदा अशोक नंदा धाना नंदा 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 अबब यानिके चार आप्शन है इसमें से जो यानि के फिप्थ से फॉर्ट तक इसापूर से तो इसलिए उलिटा चलता है यहाँ पर ठीक है वो त्री भारत के बिशाल भाग पर शाषन किया नंदवंश की स्थापना जो है वो पिर्थम चक्रवर्तिय समराठ चक्रवर्तिय समराठ भी गोलते हैं महा पदमा नंदा ने की थी दा वर्ड वेदा हैस बीन डिराइब फ्रॉम दा रूट वर्ड विद एंड विच मींस जो वेदा है उसको ड्रैप कहां से किया गया है रूट वर्ड विद से तो जिसका मतलब होता है डिवनिटी स्क्रेटनेस डॉक्ट्रीन नॉलिच चार ओप्शन है इसमें से जो सही होगा वो है ऑप्शन नंबर डी यानि कि नॉलिच दरासल वेद शप्ट की उत्पत्ती जो है वो संस्कृत भाषा के विद धातू से हुई है ये क्या है एक तरह की की धातू है ठीक इस परकार वेद का शाब्द अर्थ जो है वो ग्यान के गरंथ है इसी विद धातू क विद्वान ठीक है इसी से विद्वान बना ठीक विद्या बनी और विदित बना ठीक यानि कि इसका मतलब वह जानना हुआ कोई चीज पहले से आपको पता है जाना हुआ कुल मिलाकर वेद का अर्थ जानने योग घ्यान के गरंथ है नेक्स्ट है फॉर्टी नंबर कॉश्चन दा कुशन रूल वास ब्राउट टू एन एंड वाई जो कुशन का रूल था वो किसके द्वारा एंड हुआ दा नागास, दा बिर्टिशर, समध्र गुप्त या फिर फॉर्थ वाला आप्शन जो है हमारा दा हिंदू सही डैनिस्टी तो आप्शन जो फॉर्थ वाला वो इसका करेक्ट होगा दा हिंदू सही डैनिस्टी यानि के शाही ठीक है ये सही नहीं शाही है शाही डैनिस्टी दा हिंदू शाही डैनिस्टी शाही या शाही राजबंशों ने भारत के मद्राज्यों में शार्षन किया, जिसके अंतरगत काबुलिस्तान तर्था गंधार, वर्तमान समय में जो अभी पाकिस्तान के अंदर है, ठीक है, काबुलिस्तान, काबुलिस्तान या फिर कह सकते हैं गंधार, कहां पर या भी पाकिस्तान, ये राजबंच तीसी शदाबदी में कुशार राजबंच के पतन के वाद शाशन में है और नौभी शदाबदी के आएरब तक शाशन किया है इस राज को 565 से 8-7-9 इस भी तक काबुल शाही फार्सी में काबुल शाहान कहा जाता है इस समय इसकी राज़दानी कपिसा और काबूल थी राज़दानी क्या थी? कपिसा या काबूल ठीक बाद में इसे हिंदू शाही कहा जाने लगा आगे बढ़ेंगे नेक्ट कोशन है इसका सही अंसर होगा यानि के इसको अगर हम डिटेल में जाएं तो उत्रनी बहुत परंप्रा के अनुसार बहुत बिक्षू उपगुप्त समराट अशोक के धर्म गुरू थे ये कौन थे? धर्म गुरू भी थे ठीक? धर्म गुरू और इनों ने ही अशोक को बहुत धर्म की दीक्षा दी सबसे दाधा अशोक इनी से पिरवावित हुए और बहुत धर्म को इनों ने अपना लिया ये ठीक है तो ये कोशन यहां से यह ऐसे भी पुछ सकते हैं के इनके धर्म गुरू कौन थे तो उप गुप थे उप गुप थे अगला है दूरिंग कनिश्का रीजन दे सेंटर अफ पॉलिटिकल एक्टिविटी शिफ्टिट फ्रॉम मगदा टू जो कनिश्का का जब टैम था तो उस टैम जो पॉलिटिकल एक्टिविटी थी वो मगद से कहां गई थी दिल्ली आयोद्या कन्नोज और पेशावर या फिर पुरुशपूरा जो हमारा डी वाला उप्शन है तो इसका सही आंसर जो होगा डी वाला ही है पेशावर या पुरुशपूरा कुडाक सूरिय मंदिर किट्शन वर्ष के संस्ताव पक जो थे कुजूल कड़ फिसेश एक ही वन्शच कनिश्क वक्खे से इस समराज का पर सत्तरून हुआ इससे ही राजदानी को मगज से पुरुशपूर यानि के पेशावर जो पाकिस्तान में है ये भी कहा है पाकिस्तान में है वहाँ पर शिट किया गया इस्थान अंतरित किया गया अगला है which of the following Sanskrit language, इसमें से कौन सी Sanskrit language है, तो कुशांस, मौर्यास, गुपतास, इंडो ग्रीक्स, तो गुपतास जो है वो इसका सही आंसर होगा, गुपत लिपी जिने गुपत ब्रामी लिपी भी कहा जाता है, क्या कहाता है, गुपत ब्रामी, ब्रामी लिपी भी कहा जाता ह है, भारत में गुपत समराज के काल में Sanskrit लिखने के लिए प्रियोग कि जाती थी, गुपत लिपी ब्रामी लिपी से बनी होती थी, और इसमें आगे चलकर देवनगरी, ठीक है, देव, नागरी, और कह सकते हैं, गुरू मुखी, या तिब बतन, ठीक है, या फिर बंगाली, असामी, ये लिपियों को जनम दिया था, ठीक, आगे बढ़ेंगे अब, किसने मतलब कुनार्क सूर्य मंदिर, वो किसने बनाया था, कनिश्का, अशोक, नरसिम्मा, देवर, टू, और राजेंदर, चोला, तो इसका सही आंसर होगा, वो नरसिम्मा, देवर, टू, ठीक है, कुनार्क सूर्य मंदिर का निर्मार जो है, लाल रंग के, बलुवा पत्थर से हुआ था, ठीक है, लाल रंग के बलुवा पत्थर से हुआ, तदा काले गरिनाइट से, काले गरिनाइट, और हुआ कब था, ये 1236 से 1264 इसापूर, गंगा के वश्ट अतकालिन सामंत, राजा नडिसनम्देव दो द्वार बनवाय गया, ये मंदिर भारत के सबसे पढ़त से पिरिसी इस्तलों मेंस एक है, और इसे यूनिस्को सब्षूरा सन 1984 में, यूनिस्को, यूनिस्कों की धरौवर बताया गया, ठीक है धरौवर गोशित कर दिया गया, 1984 में, तो यहां से इतने कोशन बन सकते हैं कि UNESCO ने कब इसको मतलब दरोवर गोशित करा था तो 1984 में किया था किस किस से बना है तो लाल रंग प्लस काले गरेनाइट से बना ही 1236 से लेकर 1264 के बीच में यह बना है और बनाया किसने नरसिम्मा देवटू ने नेक्स कोशन है विच आप दा फॉलविंग इसकप्चर इंवेरिबली यूज़ ग्रीन इसकिट्स ऐस दा मीडियम मौरिय स्कुल्प्चर मत्थुरा स्कुल्प्चर बहरूत स्कुल्प्चर और गांध्रा ठीक है तो चार आप्शन है इसमें सही जो होगा वो है बहरूत स्कुल्प्चर को क्या कहते हैं मूर्थी कला में हरे रंग ठीक है इसमें क्यों सा रंग था हरे हरे रंग को रुपांत्रे चट्टानों से निर्मित परत्दार अकृतियों का उप्योग होता था ठीक है तो शुमेला, सुमीला, सुधारका और शौनाका और सू सुरुथा चार आप्शन है इसमें सही आंसर जो होगा वो है गुप्त काल में जो चिकिस्था का छेत्र था वो सूसुरुत का बड़ा योगदान रहा है सूसुरुत या सूर्जुथा इंग्लिश में इन्हें सुसूरुत सहिंता की रशना की ठीक है 47 है In the context of ancient Indian society Which one of the following terms does not belong to the category of other three Kula, Vamsa, Kosa और Gautra तो सही answer जो होगा वो है Kosa या फिर Kosh English में भी रिकत है Kosh Kosh को छोड़का सब परिवार से संबन्दित है ये Koshी इसमें opposite मतलब out है Who wrote Mirichika Tika Clay Cart अकबर कालिदास सुदर का और डेंडिन तो answer इसका जो होगा वो है सुदर का या फिर Mirch कटिक का अर्थ है मिट्टी की गाड़ी Clay Cart यहाँ पर लिखा है Mirch कटिक का या Mirch कटिक यह शुद्रक की रशना है Mirch कटिक संस्कृत नाटक है क्या है एक संस्कृत नाटक है After the partition of India जब partition हो गया लार्जस नमबर ओफ हड़पण टाउन्स एंड सेटलमेंट्स है बीन पाउंड इन पंजाब हरियाना गुजरात उत्तरप्रदेश इसका सही आंसर होगा गुजरात गुजरात में सबसे आदा पाए गए हैं और लोथल जो है ठीक है लोथल सूर कोटदा या दौला वीरा जो है वो सब कहां आते हैं वो गुजरात में ही आते हैं सबसे अधिक monster गुजरात में पाए आते हैं मोहन जोड़ो हडपई वनावली दौला वीरा हडपः सब्दा के सबसे बड़े नगरों में आते हैं अगला चलेंगे last question आज की वीडियो का 50 number the indus valley civilization can be set to belong to the paleolithic age, primitive age, neolithic age, bronze age तो इसका सही आंसर जो होगा वो है bronze age यानिके D वाला सिंदुगाटी की सब्विता जो है वो कास यूगीन सब्विता है ठीक है, bronze को क्या कहते हैं, कास कहते हैं, तो ये कास काल भी या कास यूगीन संब्विता कहला जाती है तो आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज्याद से जादा शेयर करें, ताकि ज्याद से जादा लोग इसका लाब उठा सकें आज के लिए इतना ही, thank you very much